आज डिस्कस करेंगे हम कि वर्ट ट्रांसफर एक पाथ फंक्शन है या नहीं कि वर्ट जो ट्रांसफर था वो पाथ पर डिपेंड करता है या नहीं जिसा कि साइकल लिखे हुए साइकल नमबर फरस्ट है वन से ए ए से टू टू से सी एंड सी से वन यह साइकल नमबर टू है हम जानते हैं कि हीट ट्रांसफर होता है फ्रस्ट लॉफ थर्मो डैनरिकी अनुसार B बरावर daw हे इतना हीट रह सारी की सारी जो एनर्जी है वो एनर्जी सारी की सारी हीट में ट्रांसफर होती है तो साइकल वन की अगर। BQ cycle 1 cycle 1 1-A, A-2, 2-B and B-7 तो BQ 1-A, A-2, BQ 2-B and B-7 is equal to DW 1-A, A-2, 1-A, A-2, 2-B and B-7 DW 1-A, A-2 plus DW 2-B, B-7 इसको बुला पने समी करें नमबर first equation number first cycle number 2 1-A, A-2, 2-C, C-1 cycle number 2 है heat transfer DQ 1-A, A-2 plus DQ 2-C and C-7 is equal to DW 1-A, A-2 plus DW 2-C, C-7 इसको बुला पने समी करें नमबर 2 समी करें एक में से समी करें 2 को गठाने पर क्या मिलता है? जब equation number first में से equation number second रहणाँ बार equation number second गठाया तो मैं जी क्या मिला DQ 1-A, A-2 cancel out हो जागा, DQ 1-A, A-2 इसी प्रकार DW 1-A, A-2, DW 1-A, A-2 cancel out हो गया हम जानते हैं कि वर्क ट्रांसफर है, वह एक पाथ फंक्शन है, वह पाथ पर डिपेंड करता है, जिससा कि प्रोसेस 1 से E, A-2, F है, हमको पता है कि 1 जो एरिया नीचे वाला एरिया है वो इसका वर्क ट्रांस रख लाता है कि यह इसका वर्क है यह इसका वर्क है प्रोसेस वन से ए से टू इसी प्रकार प्रोसेस टू से ए टू से एफ एफ से वन इसका वर्क यह वाला है दोनों प्रोसेस का वर्क है और दोनों प्रोसेस का वर्क डिफ्रेंट है दोनो प्रोसेस उन दोनों प्रोसेस के end point ने वन जो कि सेम है लेकिन end point same होने के साथ साथ इसका मतलब यह नहीं है कि इनका work transfer भी same होगा दोनों का area अलगा लग है तो दोनों का work transfer भी अलगा लग होता तो हम जानते हैं कि work transfer क्या एक path function है जो कि path पर depend करता है तो equation number third seven को पता है dw2 से bb7 minus dw2 से cc7 यह जो वाला work है वो is equal नहीं हो सकता कि दोनों की cycle अलग अलग है दोनों के process अलग अलग है दोनों का area है तो dw2 से bb7 is not equal to 2 से cc7 जब इसका work transfer समान नहीं होगा तो इसका heat transfer समान कैसे होगा तू से d dq 2 से bb7 minus dq 2 से c1 तो dq 2 से bb7 minus 2 से db not equal to 0 यह 0 नहीं हो सकता है इसी प्रकार dq 2 से bb7 is not equal to 2 q 2 से c7 is not equal to इसका मतलब यह जब work transfer समान नहीं हुआ तो heat transfer समान कैसे होगा इसलिए जो heat transfer है cycle 1 and cycle 2 दोनों का end point है वो समान है इसमें process 2 से bb7 process 2 से c and c7 दोनों का end point समान है end point समान है लेकिन इसका जो heat transfer है वो समान महीं है इसलिए जो heat transfer है वो एक path function एक path पर depend करता है ना कि एक प्रपरड़ी परड़ी परड़ी परड़ करती है यह path function है thank you